हेलो स्टूडेंट, क्या हाल चाल? आई होप आप सब लोग ठीक ही होंगे। आपका स्वागत है हेल्थ एंड डिजीज़ के सेकेंड लेक्चर में। तो फर्स्ट लेक्चर में हम लोग ये सारी बातें किए थे, हेल्थ डिफाइंड एज जैसे फिजिकल, मेंटल, सोशल वेलबींग होना चाहिए। और भी बात किए थे कि हेल्थ कैसे अफेक्ट होता है जेनेटिक डिसऑर्डर, इन्फेक्शियस या फिर इन्फेक्शन से, इन्फेक्शियस एजेंट या फिर इन्फेक्शन से, लाइफ स्टाइल से, ये सारी बातें हुई थी। ठीक है, इधर विलियम हार्वे के बारे में बात हुई थी और गुड ह्यूमर हाइपोथेसिस के बारे में बात हुई थी। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक इस चैप्टर का सेकेंड लेक्चर होने वाला है। ठीक है, तो चलिए अब हम स्टार्ट करने वाले हैं second lecture human health and disease का। ठीक है, इसमें सबसे पहला point, when people are healthy, जब पीपल कोई हेल्दी होता है तो उसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं इसके बारे में सुनिए। More if more efficient at work, work और ज़्यादा एफिशिएंसी से होता है। इंक्रीज प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होगी तो उससे इनकम ज़्यादा होगा, पैसा ज़्यादा आएगा। ठीक है, और क्या होगा? इंक्रीज लॉन्गटिविटी, यानी जीवन काल बढ़ जाती है। ठीक, reduce infant and maternal mortality, यानी जो बच्चों का मृत्यु दर है और जो माँ का मृत्यु दर है, इनके जो मॉर्टिलिटी रेट है इसमें कमी आती है। कैसे? अगर पीपल हेल्दी है तो, या फिर सोसाइटी हेल्दी है तो। तो ये दो चार फ़ायदे हैं। अगर पीपल हेल्दी है तो उसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं उसके बारे में था ये। नेक्स्ट पॉइंट है मेंटेन गुड हेल्थ, अपने हम एक अच्छे स्वास्थ्य को कैसे बनाए रख सकते हैं। ठीक, देखिए गुड हेल्थ को कैसे मेंटेन, बैलेंस डाइट लेके, बैलेंस डाइट मतलब कार्बोहाइड्रेट लेके, कार्बोहाइड्रेट हो, प्रोटीन हो, फैट हो, यानी हमारी बॉडी को जिस चीज़ का जितना ज़रूरत हो, मिनरल्स हो, विटामिन्स एटसेट्रा, बहुत सारे ऐसे पार्ट को लेके मेंटेन किया जा सकता है जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं। तो ऐसी चीज़ों को जब हम अपनी बॉडी को देते हैं या फिर हम खाते हैं तो ऐसी डाइट को हम बैलेंस डाइट कहते हैं। पर्सनल हाइजीन यानी साफ़ सुथरा रहना चाहिए। ठीक है, जैसे हेयर टाइम पे कटिंग होनी चाहिए, नेल्स साफ़ सुथरे होने चाहिए, आप टाइम से नहाएं, आपके आसपास का वातावरण साफ़ सुथरा हो, अपने पर्सनल हाइजीन को आप मेंटेन रखें। ठीक है, इससे भी हेल्थ अच्छा रहता है। रेगुलर एक्सरसाइज होनी चाहिए आपकी बॉडी के लिए, एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये तीन चीज़ों को अगर कोई कर रहा है तो उसका हेल्थ बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। योगा करके भी हम अपने हेल्थ को और अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। योगा तो बहुत पुराने टाइम से चला आ रहा है, ठीक है। तो योगा की प्रैक्टिस करके, योगा की प्रैक्टिस है सिंस टाइम इमेमोरियल, बहुत पुराने टाइम से किया जा रहा है। इसको करने से क्या फ़ायदे होते हैं? फिजिकल और मेंटल हेल्थ अचीव होता है। फिजिकल, फिजिकल मतलब हमारी शारीरिक जो हमारी बॉडी के लिए जो भी चीज़ें ज़रूरी हैं वो पूरा हो रही हैं, हमारी मानसिक ग्रोथ के लिए जो चीज़ें ज़रूरी हैं वो भी फुलफिल हो रही हैं। यानी योगा करने से हमारी फिजिकल ग्रोथ भी होती है और मेंटल ग्रोथ भी होती है, ठीक है। अब बात करेंगे डिजीज़ के बारे में। तो डिजीज़ एक्चुअल में है क्या? अगर हमारी बॉडी का कोई ऑर्गन, एक या एक से ज़्यादा ऑर्गन अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, उनकी फंक्शनिंग अच्छी नहीं है, वो अफेक्टेड हैं, एडवर्सली अफेक्टेड हैं, तो ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं कि अब उस बॉडी पे डिजीज है। इसको पहचाना कैसे जा सकता है, इसके कैरेक्टरिस्ट, इसको कैटेगराइज कैसे किया जा सकता है? बहुत सारे साइन और सिम्टम्स के द्वारा। अलग-अलग डिजीज में अलग-अलग तरीके के साइन और सिम्टम्स होते हैं। जैसे सर्दी खांसी जुकाम में, अ, ऐसा होता है कि सर्दी लगती है, शिवरिंग होती है, रनिंग नोज, रनिंग आई, इस तरीके से ये साइन और सिम्टम्स होते हैं। क्या बात क्लियर है? ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं कि डिजीज को अगर ब्रॉडली डिवाइड करना हो तो दो ग्रुप में डिवाइड किया जा सकता है। एक होता है infectious disease जो कि स्प्रेड होता है एक पर्सन से दूसरे पर्सन में, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में स्प्रेड होता है। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है। Non infectious disease एक पर्सन से दूसरे पर्सन में स्प्रेड नहीं होता है, नहीं फैलता है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में नहीं फैलता है। चलिए इसके बारे में थोड़ा थोड़ा देख लीजिए। Infectious disease क्या होता है? Easily transmitted from one person to another person, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में आसानी से फैल जाता है। Infectious disease are very common, ये बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं। जैसे कोल्ड हो गया, ये infectious disease का एक एग्जाम्पल है। एड्स हो गया, ये भी एक infectious disease का एग्जाम्पल है। Every one of us suffer from infectious disease at some times और अदर। हम लोगों में से हर कोई कभी न कभी infectious disease से सफ़र किया है, उससे अफेक्ट हुआ है, ठीक। Most fatal infectious disease AIDS है। फैटल मतलब जानलेवा, जानलेवा या फिर घातक, यानी infectious disease में से सबसे ज़्यादा घातक कौन है? एड्स है। इसके बारे में डिटेल में आगे पढ़ना है, ठीक है। Non infectious disease क्या क्या होते हैं? Do not spread from one person to another person, यानी non infectious disease एक पर्सन से दूसरे पर्सन में नहीं फैलता है। Among non infectious disease cancer is the major cause of death. जितने भी non infectious disease होते हैं उसमें से सबसे मेजर डेथ का कॉज कैंसर है, ठीक है। कैंसर और एड्स के बारे में डिटेल में पढ़ना है। अभी हम सिर्फ ये आइडिया ले रहे थे कि डिजीज़ कितने टाइप के होते हैं, तो मोटी मोटा ये दो टाइप के होते हैं, infectious disease और non infectious disease, ठीक। और, और हम क्या पढ़ रहे थे आज? डिजीज। अगर हमारा ऑर्गन या कोई ऑर्गन का सिस्टम या बॉडी का कोई पार्ट अच्छे से फंक्शन नहीं कर रहा है, उसका जो काम है वो काम अच्छे से नहीं कर रहा है, जैसे किडनी हो गया तो किडनी का जो काम है वो अच्छे से नहीं हो रहा है, लीवर का जो काम है वो अच्छे से नहीं हो रहा है, अ, ऐसे बहुत सारे ऑर्गन हमारी बॉडी में हैं जो अगर अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं तो हम कह देंगे कि उस बॉडी में डिजीज है। और डिजीज को पहचानने का तरीका होता है कि उसके रिगार्डिंग कुछ न कुछ साइन और सिम्टम्स आए होंगे बॉडी में, ठीक। एक अच्छी हेल्थ को कैसे मेंटेन किया जा सकता है? एक अच्छे हेल्थ को बैलेंस डाइट से, पर्सनल हाइजीन से, रेगुलर एक्सरसाइज से मेंटेन किया जा सकता है, ठीक है। अगर कोई पीपल हेल्दी है तो इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं? वो अपने काम को अच्छे तरीके से कर सकता है, उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी, यानी उसके पास ज़्यादा पैसा लगने, ज़्यादा काम करेंगे तो ज़्यादा पैसा आएगा। इंक्रीज लॉन्गटिविटी, उसकी जीवन काल बढ़ सकती है, लाइफ स्पान बढ़ जाती है, और इन्फेंट और मैटरनल की मॉर्टिलिटी रेट में भी कमी आती है। तो आज यहीं तक था, बाकी बातें अगले लेक्चर में करेंगे। इतना तसल्ली से सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। आप नोट्स वगैरह बनाते रहिए। अगर इन वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी या कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। Thank you.